Hello guys, welcome back to my another video. ठीक है, तो जैसे कि हमने पिछले मेथड में किया था गॉस एलिमिनेशन मेथड, तो दूसरा इसका जो डायरेक्ट मेथड का जो दूसरा मेथड है वो है Gauss Jordan Method. ठीक है, Gauss Jordan method. I hope आपको जो पिछला मेथड था वो इजीली समझ आ गया होगा। मैंने उसके दो क्वेश्चन करवाए हैं, अगर वो आपने अच्छे से देखे होंगे तो आप सारे क्वेश्चन कर लेंगे गॉस एलिमिनेशन मेथड के। इस वीडियो में हम बात करेंगे गॉस एल जॉर्डन मेथड के बारे में। ठीक है, उसके बाद हम चलेंगे इटरेटिव मेथड पे। ठीक है, इसका हम सिर्फ दो ही मेथड करेंगे। पहले हमने मेथड किया, किसका मेथड है ये, ठीक है, देखिए हम कर रहे हैं सॉल्यूशन ऑफ लीनियर सिस्टम, उसके अंदर डायरेक्ट है और उसके साथ ही दूसरा है इटरेटिव। डायरेक्ट के अंदर दो मेथड्स आते हैं, दो नहीं है तो चार मेथड, पर हम दो करते हैं। पहला मेथड जो मैंने आपको कराया था वो कराया था गॉस एलिमिनेशन मेथड, जिसकी वीडियोस ऑलरेडी अपलोडेड है, उसको देख लीजिए, फिर इस वीडियो को देखना। ठीक है, जब आपको गॉस एलिमिनेशन मेथड आ जाएगा फिर आप जॉर्डन वाला मेथड देखिएगा तो आपको ज़्यादा डिफिकल्टी नहीं आएगी। ठीक है, उसका ये दूसरा पार्ट है, दूसरा मेथड है डायरेक्ट का, Gauss Jordan Method. ठीक है, तो अगर इस टाइप के क्वेश्चन आएंगे इसका क्या प्रोसीजर रहेगा वो आप खुद कर लीजिए बुक में से। जब आपको क्वेश्चन का प्रोसीजर पता लग जाएगा तो आपको खुद ऑटोमेटिकली पता लग जाएगा उसका प्रोसीजर क्या है। पहले ऐसे क्वेश्चन से पहले करने से पहले इस मेथड का प्रोसीजर कराना चाहिए, पर मैं ऐसा नहीं कराता हूँ। ठीक है, मैं कराता हूँ आपको क्वेश्चन कि क्वेश्चन कैसे करना है, उसमें कैसा प्रोसीजर होगा, उसमें क्या क्या फॉर्मूले यूज़ होंगे, कैसे क्वेश्चन करना है, स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताता हूँ। तो I hope चलते हैं, I hope कहाँ से आ गया बीच में, तो चलते हैं आज के टॉपिक हम स्टार्ट करते हैं Gauss Jordan Method. तो आप थोड़ा सा, मेरा कैमरा जो है वो डाउन में है तो थोड़ा सा मैनेज कर लीजिएगा, और पेन टैब के साथ मैं वीडियो बना रहा हूँ तो थोड़ी समय के लिए थोड़ी सी प्रॉब्लम आ सकती है, तो आप मैनेज कीजिएगा। तो ये है Gauss Jordan Method. ठीक है, क्वेश्चन है हमारे पास solve of the equations, equation दिए वन टू थ्री। ठीक है, बाय Gauss Jordan Method से हमने ये करना है। ठीक है, बाय किससे करना है, Gauss Jordan Method से। ठीक है, अब देखिए करना क्या है, आप ध्यान से देखिएगा, मैं सिर्फ एक क्वेश्चन कराऊंगा Gauss Jordan Method का, बाकी आपने खुद करने हैं। अगर एक क्वेश्चन समझ आ गया ना तो बाकी सारे सिमिलर ही है, आप खुद कर पाएंगे, बस प्रैक्टिस करने वाली की। ठीक है, अब देखिए करना क्या है, जब हमने गॉस, मैं थोड़ा सा आपको फ्लैशबैक में ले जाता हूँ। अगर हम जब हमने गॉस एलिमिनेशन मेथड किया था, ठीक है, गॉस एलिमिनेशन मेथड, एलिमिनेशन लिखा मैंने, ठीक है, साइन नहीं किया मैंने, सिग्नेचर नहीं है, ये एलिमिनेशन है। ठीक है, अच्छे से लिख देता हूँ, E L I M I elimination, elimination. ठीक है, जब हमने एलिमिनेशन मेथड किया था, गॉस एलिमिनेशन मेथड किया था, तो उसमें मैंने आपको बताया कि आपके माइंड में दो चीज़ें आनी चाहिए। इसमें दो स्टेप होते हैं, पहला ट्रायंगुलाइजेशन, दूसरा होता है बैक सब्स्टिट्यूशन। और मैंने क्या बोला याद रखने के लिए कि ट्रायंगुलाइजेशन में दो स्टेज होती है। ठीक है, दो स्टेजेस होती है ना, वो याद रखनी है। अब इस क्वेश्चन में क्या करना है, इस क्वेश्चन में कुछ नहीं रखना है, नहीं याद। जब भी आपके पास क्वेश्चन पेपर में आपको क्वेश्चन आएगा Gauss Jordan Method, तो आपके पास आपके दिमाग में जाना चाहिए तीन स्टेज। ठीक है, तीन स्टेज होगी इस क्वेश्चन में, हर क्वेश्चन में तीन स्टेज। क्या याद रखना है, तीन स्टेज होती है। ठीक है, तीन स्टेजेस होती है। पहले स्टेज में क्या करेंगे, दूसरी स्टेज में क्या करेंगे, तीसरी स्टेज में क्या करेंगे, वो मैं अभी आपको बताऊंगा। बस आपने पहला काम ये याद रखना है कि बाय चांस आपको क्वेश्चन पेपर में ये आ गया, एग्जाम में ये आ गया कि ये क्वेश्चन करो बाय Gauss Jordan Method, तो सबसे पहले आपके दिमाग में घंटी बजनी चाहिए कि तीन स्टेज होंगे इस क्वेश्चन में, तीन से ज़्यादा नहीं होंगे, ठीक है। अब देखिए तीन से ज़्यादा तब होंगे जब इक्वेशन एक ऐड ऑन हो जाएगी, ठीक है। अब देखिए सबसे पहले हमने क्या करना है, जो हमारे को गिवन दिया होगा वो आपने लिख देना है, गिवन सिस्टम ऑफ इक्वेशन। ये हमारे पास सिस्टम वन है, इस सिस्टम वन की ये पहली इक्वेशन है, ये दूसरी इक्वेशन है, ये तीसरी इक्वेशन है, पहली है, ये दूसरी है, तीसरी है। अब देखिए मैं आपको थोड़ा सा रफली, थोड़ा सा उड़ता उड़ता बता देता हूँ, ठीक है, उड़ता उड़ता, ठीक है, कि फर्स्ट स्टेज में क्या करना है। फर्स्ट स्टेज में हमने इक्वेशन वन को लेना है और इक्वेशन टू से और थ्री से एक्स को एलिमिनेट करना है। है वैसे ही सेम टू सेम जैसा हमने पिछले किया था, ठीक है। एक्स को एलिमिनेट करना है इक्वेशन टू और थ्री से, ठीक है, फर्स्ट स्टेज में इतना करना है। बाकी दूसरे स्टेज में क्या करना है, दूसरे स्टेज में हमने दूसरी सेकंड इक्वेशन लेनी है। जैसे जैसे सेकंड स्टेज आएगी ना तो सेकंड इक्वेशन लेनी है, फिर हमने एलिमिनेट करना है जो इक्वेशन बची, पहली इक्वेशन और थर्ड इक्वेशन बची ना, इसमें से y eliminate करना है, ठीक है। अब तीसरी स्टेज चली तो तीसरी इक्वेशन लेनी है, ठीक है। अब तीसरी इक्वेशन हमने ले ली है तो हमने z eliminate करना है। कौन सा वेरिएबल वाला z बचा ना, तो हमने z eliminate करना है। कौन कौन सी इक्वेशन बची, पहली और दूसरी, तो हमने z eliminate करना है पहली और दूसरी से, ठीक है। इतना पता लग गया, इतना मैंने आपको रफली बताया, इतना पता लग गया ना। अब चलिए पर फर्स्ट स्टेज में चलते हैं कि क्या करना है फर्स्ट स्टेज में, ठीक है। तो ये है फर्स्ट स्टेज। मैंने बोला कि फर्स्ट स्टेज में पहली इक्वेशन लेंगे, ठीक है। अब देखिए eliminate x from second and third equation of system one. ये पूरा सिस्टम वन है, ये इसकी इक्वेशन है, ठीक है। ये एक इनका पापा है, ये इनके बच्चे हैं, ठीक है, हाँ सॉरी, ये इनकी माँ है और इनके बच्चे हैं, पापा नहीं इधर, ठीक है, पापा अभी फॉरेन गए हैं ड्यूटी से, ठीक है। तो <laughs> तो आगे इसमें हमने करना है एलिमिनेट करना है एक्स को, कहाँ से, फर्स्ट स्टेज चली तो फर्स्ट इक्वेशन लेनी है और फर्स्ट इक्वेशन को छोड़कर दो दो इक्वेशन बची उनमें से हमने एक्स को एलिमिनेट करना है सेकंड और third equation of system one. अब देखिए एलिमिनेट कैसे होंगे, एलिमिनेट तब होंगे ना जब इनको कुछ माइनस करेंगे, प्लस करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे। अब आपने देखना है कि इक्वेशन जो हमने पहले ली है फर्स्ट स्टेज में, उसमें हम क्या मल्टीप्लाई करें कि इसको सब्ट्रैक्ट करने पे जीरो हो जाए, मतलब एलिमिनेट हो जाए एक्स, और इसको करने पे। अब देखिए for this multiply first equation, multiply first equation by two and four. अब देखिए मैंने टू एंड फोर क्यों लिया है, अब टू मैंने इसलिए लिया है, टू लिया मैंने सेकंड इक्वेशन को। अब देखिए इसमें हम क्या मल्टीप्लाई करें कि टू एक्स जो है वो जीरो हो जाए, एलिमिनेट यहाँ से इक्वेशन टू से एलिमिनेट एक्स हो जाए, जीरो हो जाए। तो हमने इसके साथ टू मल्टीप्लाई कर दिया। जब हम इस टर्म के साथ टू मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बन जाएगा टू एक्स। फिर हमें क्या करना है, माइनस करना है इस वाले इक्वेशन को इससे। जब हम इसको माइनस करेंगे तो two x minus two x कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक, एलिमिनेट हो गया ना इस तरह से। अब देखिए यहाँ पर फोर एक्स है और यहाँ पर एक्स है, तो इसके साथ हम इस वाले इक्वेशन के लिए क्या करेंगे, फोर से मल्टीप्लाई करेंगे, ये फोर एक्स बन जाएगा, पूरे के साथ मल्टीप्लाई होएगी यहाँ तक, ठीक है।
फिर फोर एक्स से हम सब्ट्रैक्ट कर देंगे इस इक्वेशन को इसको। अब देखिए मैंने क्या लिखा है, for this multiply first equation by two and four successively, मतलब कि बारी बारी वन बाय वन करके, ठीक है, पहले आएगा फिर दूसरा, पहले आएगा कंप्लीट होएगा फिर दूसरा आएगा, ठीक है। And subtract from second and third equation of system one, and subtract करना है सेकंड और थर्ड को ऑफ सिस्टम वन। इस वाली जब मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस करना है। अभी थोड़ा डिफिकल्ट लग रहा होगा, रुको अभी इंतजार करो, ठीक है। अब चलते हैं आगे, प्रोसीजर क्या है अब मैं आपको बताता हूँ कि कैसे माइनस करना है, क्या मल्टीप्लाई करना है, वो हम अभी आपको बताते हैं, ठीक है। अब देखिए मम्मी इनकी चली गई है खाना बनाने किचन में, ठीक है, अब ये फ्री घूम रहे हैं, ठीक है। अब देखिए मैंने बोला कि फर्स्ट स्टेज मैंने फर्स्ट इक्वेशन ली है, तो फर्स्ट इक्वेशन के कोई साथ छेड़छाड़ नहीं करनी है, अगर छेड़छाड़ की तो लात घस से पड़ेंगे इसकी माँ से, ठीक है, तो बच्चे के साथ छेड़छाड़ नहीं करनी, ठीक है। सॉरी यार गलत बोल दिया, ऐसे गलत नहीं बोलना होता, ठीक है, पाप लगता है। तो फर्स्ट इक्वेशन को आपने कुछ नहीं करना है, कोई चेंज नहीं करना है, सेम टू सेम लिख देना है जैसे फर्स्ट इक्वेशन है लिख दी। अब एलिमिनेट किस किस इक्वेशन से करना था हमने, सेकंड और थर्ड से करना था। अब देखिए सेकंड के लिए ये है, थर्ड के लिए ये है। अरे भैया, अरे बहना, ये देखिए सेकंड के लिए टू एक्स लिया था हमने इसके साथ टू मल्टीप्लाई करने के लिए, जब हम थर्ड इक्वेशन को करेंगे तो फोर लिया, तब लिखा हमने टू फोर, ठीक है। अब हम इस इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई करेंगे पहले, तो ये आ जाएगी टू एक्स, थोड़ा शॉर्टकट कर रहा हूँ, plus four y plus two z is equal to sixteen, पूरे सबके साथ होगी मल्टीप्लाई, इसके साथ भी। अब क्या करना है, इस इक्वेशन को इसके साथ माइनस कर देना है। अब देखिए x के साथ कौन सा कोफिशिएंट है, टू है, तो टू माइनस टू जीरो, ठीक है, x ऐसे लिखेंगे तो हमने लिखा जीरो एक्स, ठीक है, जीरो लिखना जरूरी है, ठीक है, यहाँ पर लिखना जरूरी है। गॉस एलिमिनेशन मेथड में हमने इसको रिजेक्ट कर दिया था, सॉरी रिजेक्ट, हाँ रिजेक्ट भी बोल सकते हैं, मतलब हमने जीरो नहीं लिखा था, यहाँ पर लिखना है, ठीक है, जीरो पॉइंट एक्स लिखना है, ओके, समझा की बात, ओके, बहुत अच्छे बच्चे हैं आप, ठीक है। ये हो गया जीरो पॉइंट एक्स, ठीक है। अब उसके बाद थ्री वाई है और फोर वाई है, तो थ्री वाई के साथ कौन सा कोएफिशिएंट है, थ्री है, तो थ्री माइनस फोर ये आ गया माइनस वन वाई, ठीक है, तो हमने लिख दिया माइनस वाई लिख दिया। अब फोर जेड है, फोर माइनस टू जेड, देखिए four minus two z, z के साथ कौन सा कोएफिशिएंट है, टू है, इसके साथ फोर है, तो क्या माइनस, सब्ट्रैक्ट करना है। हर प्रोसीजर में, हर क्वेश्चन में यही प्रोसीजर रहेगा, ठीक है, हर प्रोसीजर में आपने माइनस ही करना है, ठीक है। अब देखिए फोर माइनस टू ये आ गया टू, टू जेड लिख दिया टू जेड। अब twenty minus sixteen, twenty minus sixteen हो गया फोर आ गया। अब चलो थर्ड इक्वेशन में, अब हमने क्या बोला था थर्ड इक्वेशन में मल्टीप्लाई करने के लिए, अब करेंगे हम फोर से मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई करेंगे इक्वेशन वन को। जब हमने फोर से मल्टीप्लाई किया इक्वेशन वन को, देखिए अब क्या आएगा, फोर से जब हमने मल्टीप्लाई किया इक्वेशन वन को, ठीक है, तो ये आ जाएगा फोर से फोर एक्स plus eight y plus four z is equal to eight eight ज़ा नहीं एट फोर ज़ा थर्टी टू, ठीक है, ये आ गया। अब इस इक्वेशन को इससे माइनस कर देना है। अब देखिए फोर के साथ कौन सा कोएफिशिएंट है, फोर है, four minus four zero, zero x आ गया, ठीक है, लग गया बता। Three minus eight, three minus eight कैसे आया, थ्री यहाँ से लिया, माइनस करना था, सब्ट्रैक्ट करना था, यहाँ पर प्लस का साइन है तो माइनस लगा, एट प्लस का साइन था ना, सब्ट्रैक्ट करना था तो प्लस माइनस माइनस हो जाते हैं, ठीक है, माइनस एट तो आ गया माइनस का फाइव वाई, माइनस का फाइव वाई आ गया, ठीक है। अगला है टू जेड, जेड के साथ टू है, यहाँ पर जेड के साथ फोर है, तो टू माइनस फोर ये आ गया माइनस का टू जेड, फोर बड़ा है ना इसलिए माइनस का लगा। अब sixteen minus thirty two, sixteen minus thirty two तो माइनस के सिक्सटीन बचे आ गया। अब देखिए, अब मैंने आपको बोला था कि फर्स्ट स्टेज में क्या करना है कि हमने एक्स को एलिमिनेट करना है, ठीक है, फर्स्ट स्टेज में। अब आपको एक और पॉइंट याद रखना है, अब ध्यान सुनिएगा दोस्तों, अरे भैया ध्यान सुनो, देखिए सब लोग ध्यान सुन रहे हैं ना, हाँ ध्यान सुनिए, मेन पॉइंट बोलना जा रहा हूँ मैं। मैंने आपको बोला था कि एलिमिनेट करना है एक्स फर्स्ट इक्वेशन से। अब आपको ये भी याद होना चाहिए, ये मेन पॉइंट, सबसे मेन पॉइंट है कि एक्स जो आप ले रहे हैं पहले इक्वेशन से, जो आप एलिमिनेट कर रहे हैं एक्स इसमें, वो आपका क्या होना चाहिए, उसका कोएफिशिएंट वन होना चाहिए और पॉजिटिव होना चाहिए। क्या होना चाहिए, जो पहले इक्वेशन में जो एक्स होगा वो आपका क्या होना चाहिए, जो आपने वेरिएबल लेना है वो आपका उसका कोएफिशिएंट वन होना चाहिए और पॉजिटिव होना चाहिए। समझा की बात। अब देखिए मैंने बोला था कि स्टेज टू में हमने सेकंड इक्वेशन लेनी है, ठीक है, और एलिमिनेट करना है y। किस किस से करना है y, हमने एलिमिनेट हमने करना है इक्वेशन वन से और इक्वेशन थ्री से। अब देखिए यहाँ पर देखिए, जब हम ये हो गया ना पूरी, तो अब चला हमारा स्टेज टू। अब हमने क्या करना है कि y को सेकंड इक्वेशन लेनी है सेकंड स्टेज में। अब इक्वेशन वन से और थर्ड से हमने क्या करना है, y को एलिमिनेट करना है। और मैंने बोला कि जो एलिमिनेट करना है, जो वेरिएबल एलिमिनेट करना है उसका कोएफिशिएंट वन होना चाहिए और साथ में प्लस का होना चाहिए, पॉजिटिव होना चाहिए। अब देखिए मैंने बोला कि y जो है वो होना चाहिए, पॉजिटिव होना चाहिए। अब देखिए हमने लिया माइनस वन। अब देखिए सेकंड इक्वेशन ली ना, सेकंड इक्वेशन का ये भी याद रखना है, जो इक्वेशन हम लेंगे उसी का ही हमने कोएफिशिएंट वन रखना है और साथ में प्लस रखना है। तो यहाँ पर माइनस का y है, माइनस का y है, तो हमें क्या करें कि ये प्लस का y बन जाए, तो इसलिए हमने क्या किया, इसको डिवाइड कर दिया माइनस वन से। मेन पॉइंट बोल रहा हूँ मैं, जैसे आपने यहाँ पर पहली इक्वेशन ली थी ना, जो पहली इक्वेशन ली थी, जो वेरिएबल हमने लिया था फर्स्ट टाइम x को एलिमिनेट किया ना, तो फर्स्ट इक्वेशन में x का कोएफिशिएंट वन होना चाहिए, साथ में प्लस होना चाहिए। इसी के साथ सेकंड स्टेज में हम सेकंड इक्वेशन लेंगे, तो सेकंड स्टेज की इक्वेशन में जो सेकंड इक्वेशन है उसका जो वेरिएबल एलिमिनेट करना है, जो y है वो प्लस में होना चाहिए, उसका कोएफिशिएंट वन होना चाहिए। सबसे मेन बात बोली मैं, थक गया मैं।
ठीक है, मैं थक गया गाइज, आप तो कहाँ थकेंगे ना, मैं थक गया। तो यहाँ पर हम क्या करें कि ये प्लस का हो जाए, तो हमने माइनस वन को क्या किया, डिवाइड कर दिया इक्वेशन टू में, सिर्फ इक्वेशन टू में ही डिवाइड करना है, सारे को नहीं करना है। तो ये आ गई x plus two y z is equal to eight, zero x plus का वाई आ गया, यहाँ पर प्लस का था तो माइनस वन डिवाइड जो किया तो माइनस का two z is equal to plus का था, माइनस लग गया, माइनस का फोर, और नीचे वाली इक्वेशन और सिस्टम टू दे दिया। लग गया पता गाइस इतना? I hope आपको लग ही गया होगा पता मेरे जोश से, ठीक है। अब चला सेकंड स्टेज, मैंने फिर से आपको रिपीट कर रहा हूँ। सेकंड स्टेज में हमने क्या करना है, सेकंड इक्वेशन लेनी है, ठीक है, y को एलिमिनेट करना है, y positive होना चाहिए, उसका कोएफिशिएंट वन होना चाहिए, y positive है उसका कोएफिशिएंट भी वन है, वेरी गुड, सही आ गया ना। अब अब हमने क्या करना है, इक्वेशन टू ले ली, तो कौन कौन सी इक्वेशन बची, ये बची और ये बची, तो इन दोनों इक्वेशन में से हमने y को एलिमिनेट करना है अब, ठीक है, y वाले टर्म को एलिमिनेट करना है, ठीक है। ये देखो, eliminate y from first and third equation of system two, क्या करेंगे, for this multiply equation two को मल्टीप्लाई करना है हमने टू से एंड माइनस फाइव से, टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो सब्ट्रैक्ट करेंगे तो जीरो हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से इक्वेशन थ्री की जब हम बारी टर्न आएगी तो माइनस फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस जो है वो प्लस में हो जाएगा, जीरो आ जाएगा, ठीक है। अभी हम कहते हैं subtract from third first and third equation of system two, फिर हमने सब्ट्रैक्ट कर देना है, जैसा ऊपर किया वैसे ही करना है। अब देखिए जो इक्वेशन हमने ली थी सेकंड, वो आपने सेम लिख देनी है, उसमें आपने कोई छेड़छाड़ नहीं करनी, ये आपने सेम लिख देनी है। सेकंड स्टेज में second equation same to same लिख देनी है, ठीक है, यहाँ से चेप देनी है, चेप देनी है, चेप, ठीक है, सेम टू सेम लिख देनी है। अब देखिए, अब फर्स्ट इक्वेशन के लिए देखते हैं कि हमने क्या बोला था कि टू से मल्टीप्लाई करना है। अब हमने इक्वेशन टू को टू से मल्टीप्लाई करना है और फिर इससे इसको माइनस कर देना है, इससे इसको माइनस कर देना है, ठीक है, माइनस कर देना है। अब देखिए, अब इसको हम टू से मल्टीप्लाई करते हैं, टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, ये जीरो आएगा, जीरो एक्स आएगा, ठीक है। अब उसके बाद आएगा जीरो एक्स ही आएगा, ठीक है, प्लस यहाँ पर आएगा टू वाई, टू से मल्टीप्लाई करना है ना, हाँ जी, माइनस का four z is equal to minus का एट। अब इससे इसको माइनस कर देना है। अब देखिए x minus zero x तो यही आ गया, ठीक है, एक्स ही आ गया, ठीक है। अब देखिए टू वाई माइनस, ये देखो टू वाई के साथ कौन सा कोएफिशिएंट है, टू है ना, टू यहाँ पर भी वाई के साथ क्या है, टू, माइनस करना है, टू माइनस टू जीरो, तो जीरो वाई लिख दिया, ठीक है, जीरो वाई लिख दिया। अब जेड है, जेड के साथ कौन सा कोएफिशिएंट है गाइस, वन है ना जेड के साथ कोएफिशिएंट। अब आपने क्या करना है, वन माइनस वन माइनस, अब अब देखिए, अब ध्यान से देखिएगा, one minus four z, z के साथ क्या है कोएफिशिएंट, फोर है, साइन किसका है, माइनस का है, तो माइनस का फोर, तो माइनस माइनस प्लस, तो one plus four is equal to five, तो आया फाइव जेड। इस तरह से एट माइनस अब देखिए एट था यहाँ पे, ठीक है, एट सब्ट्रैक्ट करना है माइनस, और यहाँ पर माइनस एट ऑलरेडी है तो इसको माइनस एट माइनस माइनस क्या हो जाएंगे, प्लस हो जाएंगे, तो ये आ जाएगा सिक्सटीन, तो आया सिक्सटीन आ गया। लग गया पता गाइस, इतना लग गया ना, I hope आपको लग ही गया होगा पता, मैं बहुत ईजी वे में बता रहा हूँ गाइस, ध्यान सुनिएगा। अब आपने क्या करना है, माइनस फाइव को, अब इस इक्वेशन की बारी आई, अब इक्वेशन थर्ड की, माइनस फाइव को आपने इस वाले इक्वेशन के साथ मल्टीप्लाई कर देना है, माइनस फाइव को। जब हम इसको माइनस फाइव को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगी जीरो माइनस जीरो आएगा, ठीक है, zero x plus sorry minus का फाइव वाई, और यहाँ माइनस से माइनस से माइनस मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस का हो जाएगा, तो ये बन जाएगा प्लस का फाइव टू ज़ा टेन जेड, ठीक है, और is equal to twenty. अब इस इक्वेशन को हमने क्या करना है, इससे माइनस कर देना है, तो माइनस किया जीरो पॉइंट एक्स तो वैसे ही आएगा सेम, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर माइनस का फाइव है और यहाँ पर माइनस का फाइव है। अब देखिए माइनस का फाइव लिखा, वाई के साथ कौन सा कोएफिशिएंट है, माइनस का फाइव लिखा, क्या करना है, माइनस करना है, माइनस किया, इधर वाई के साथ क्या है, कोएफिशिएंट क्या है, माइनस फाइव है ना, तो माइनस फाइव लिखा, माइनस माइनस प्लस हो जाएंगे, माइनस का फाइव और प्लस का फाइव क्या हो गया, जीरो, तो आ गया जीरो वाई, समझा गया, प्लस में आ गया। अब यहाँ माइनस का टू है जेड के साथ, तो माइनस का टू और यहाँ पर कितना है, जेड है, तो माइनस का टू माइनस का टेन, तो कितना बचा, माइनस का ट्वेल्व, तो माइनस का ट्वेल्व। इसी तरह से माइनस का सिक्सटीन और माइनस का ट्वेंटी, माइनस का थर्टी सिक्स। लग गया पता गाइस कैसे किया। बस यहाँ पर आपने ये याद रखना है, ये किससे मल्टीप्लाई करना है कि माइन एलिमिनेट हो जाए। बाकी हर क्वेश्चन में प्रोसीजर यही रहेगा, लाइनें भी यही रहेगी, स्टेजेस भी यही रहेगी, एलिमिनेट भी यही करना है, पहले एक्स फिर वाई फिर जेड। अब देखिए तीसरी स्टेज, अब तीसरी स्टेज से जाने से पहले मैंने आपको जैसे आपको बताया कि अब तीसरी स्टेज में जाएंगे तो हमने तीसरी इक्वेशन लेनी है और जेड को एलिमिनेट करना है। पहली स्टेज में हमने पहली इक्वेशन ली थी, एक्स को एलिमिनेट किया था। दूसरी स्टेज में हमने दूसरी इक्वेशन ली थी और क्या किया था, वाई को एलिमिनेट किया था। अब हम तीसरी स्टेज ले रहे हैं और तीसरी इक्वेशन लेंगे और जेड को एलिमिनेट करेंगे। तो मैंने आपको बताया था जो वेरिएबल एलिमिनेट करना है उसका कोएफिशिएंट वन होना चाहिए और साथ में पॉजिटिव होना चाहिए। अब यहाँ पर तो सैपा पड़ गया, यहाँ पर तो जेड के साथ माइनस बारह है, इसको कैसे एलिमिनेट करेंगे। अब देखिए now divide the equation three of above system by minus twelve. तो माइनस ट्वेल्व को इक्वेशन जो थर्ड है सिस्टम की आ, ये वाली, इसको हमने माइनस ट्वेल्व से डिवाइड कर देना है। तो क्या आएगा, दोनों तो हमने सेम लिख देनी है, ठीक है, इसमें कोई चेंजेस नहीं करने हैं, चेंजेस करने हैं सिर्फ इसमें। तो जीरो एक्स आ गया, ये भी जीरो वाई आ गया, ये आ गया प्लस का माइनस, जब हम इसमें ट्वेल्व डिवाइड करेंगे तो माइनस माइनस कट जाएगा, ये कट गया, तो आ गया one z is equal to minus के थर्टी सिक्स अपॉन माइनस के ट्वेल्व, ये आ गया थ्री, ठीक है, थ्री आ गया, ठीक है। इसको दे दिया सिस्टम नंबर थ्री। अब चलिए हमारी लास्ट स्टेज, ठीक है, समझ आ गया ना, ये ये मेन पॉइंट है, ठीक है, ये मेन पॉइंट ये आपने कर लेना है कि जो वेरिएबल हमने एलिमिनेट करना है जिस इक्वेशन से वो पॉजिटिव होना चाहिए और उसका कोएफिशिएंट वन होना चाहिए। ये छोटे छोटे पॉइंट्स होते हैं जो याद रखने पड़ते हैं, अक्सर बच्चे यहीं गलती कर जाते हैं।
थर्ड स्टेज में क्या बोला, थर्ड इक्वेशन लेंगे, एलिमिनेट कर देंगे जेड को, किस किस से, कौन कौन सी इक्वेशन बची, ये दो बची ना, ये इक्वेशन ली तो ये दो बची, फर्स्ट और सेकंड से एलिमिनेट कर देना है सिस्टम ऑफ थ्री से, ठीक है। अब क्या मल्टीप्लाई किया जाए इस वाली इक्वेशन में कि सॉरी इस वाली इक्वेशन में क्या मल्टीप्लाई किया जाए कि ये जीरो हो जाए, यहाँ से जेड की वैल्यू जीरो हो जाए और यहाँ से जेड की वैल्यू जीरो, मतलब एलिमिनेट हो जाए। तो हमने पहले इक्वेशन से फाइव को मल्टीप्लाई किया इसके साथ, ठीक है। फिर क्या करना है, माइनस दो से मल्टीप्लाई करना है। तो पहले फाइव से किया तो क्या आ जाएगा, फाइव, ये सेम टू सेम आ जाएंगे। देखिए अब अब लास्ट टाइम मैं आपको एक टिप्स हूँ, ट्रिक्स हूँ, ऐसे करने की कोई जरूरत नहीं है। ये लाइन लिखी, ये ये अंदर की बातें होती है, टिप्स सिर्फ मेरे को आपको मेरे चैनल पे मिलेगी और कोई नहीं बताएगा आपको ये टिप्स, ठीक है। आप नोट कीजिएगा, आप देख लीजिएगा, ये टिप्स सक्सेसफुल होगी आपकी पूरी, ऐसी कोई चीज़ें बताता नहीं है, ठीक है। मैं आपको फ्री में बता रहा हूँ, लिख लीजिए। ये लिख दिया, ये आपको पता लगे ना कि किससे मल्टीप्लाई करना है किससे नहीं करना है, ठीक है। अब आपने आंखें बंद करके क्या करना है, इक्वेशन को लिख देना है, बाकी सिर्फ उस इक्वेशन के साथ कोएफिशिएंट वन रखना है जो वेरिएबल है हमारे पास एक्स वाई जेड डायगोनल में। डायगोनल पता है ना, ये होते हैं डायगोनल्स, ठीक है, ये होते हैं डायगोनल्स। डायगोनल्स में आपने ये जो है ये आपने कोएफिशिएंट वन रखना है, बाकी सबको जीरो कर देना है और प्लस का साइन कर देना है। समझे की बात क्या किया मैंने, फिर से बोल रहा हूँ। डायगोनल में आपने एक्स वाई जेड लिखना है, बाकी जो टर्म बची उनके साथ आपने zero dot y, zero dot z, zero dot z, zero dot x और प्लस का साइन लगाना, बाकी जीरो कर देनी है। समझ गए ना बात क्या बोला मैंने। अब आपको यहाँ पर मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं है यहाँ पे कि पहले फाइव को इसके साथ मल्टीप्लाई करो फिर माइनस करो, नहीं, डायरेक्ट क्या करना है, एक्स वाई जेड को आपने पॉजिटिव रखना है। यहाँ पर आप जेड रख सकते हैं, ठीक है, जेड लिख सकते हैं, जेड जरूरी नहीं वन जेड, जेड आप लिख सकते हैं। बस आपने डायगोनल में एक्स वाई जेड लिखना है, बाकी जो टर्म है उनके साथ आपने जीरो लगा देना है, zero point y, zero point z, zero point x, zero point z, zero point x, zero point y और जेड, ठीक है। अब ये वैल्यू कहाँ से आई, ये वैल्यू तो आपको लग ही गया होगा पता कहाँ से आई। अब देखिए, अब आपने मैंने बोला कि फाइव से मल्टीप्लाई करना है, अब सीधा सिर्फ फाइव को कहाँ से मल्टीप्लाई करना है, इसमें मल्टीप्लाई करना है, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, ठीक है। अब इसको इससे माइनस करना है तो सिक्सटीन माइनस फिफ्टीन वन, ठीक है। इस तरह से जब हमने सेकंड वाली मल्टीप्लाई किया माइनस टू से, तो माइनस टू को इससे थ्री से ही मल्टीप्लाई करना है, तो minus three multiply minus two, ये आगे माइनस के सिक्स, ठीक है। अब इससे जो सेकंड इक्वेशन है इसको माइनस कर देना है, तो माइनस का फोर माइनस का माइनस करना है तो माइनस के सिक्स, तो ये आएगा माइनस के फोर प्लस का सिक्स टू, आगे टू और थ्री जो था सेम वैसे लिखनी है, इसमें कोई चेंजेस नहीं करना है, ये सेम ही लिखनी है, ठीक है। बाकी इन दोनों में आपने जीरो जीरो कर देना है। और from the system four we get x की वैल्यू वन, वाई की वैल्यू टू और जेड की वैल्यू थ्री। हर क्वेश्चन में ऐसे ही करना है, लास्ट स्टेप में कुछ नहीं करना है। डायगोनल को प्लस एक्स वाई जेड लिखना है डायगोनल में, Diagonal x Y Z लिखने के साथ बाकी सबके साथ प्लस का साइन होगा और जीरो जेड लगा देना सबके साथ, zero z zero z zero y zero x zero x zero y। और बस क्या करना है, फाइव को पहले मल्टीप्लाई करना है इस वाले के साथ, इक्वेशन थ्री को, सिस्टम ऑफ थ्री के, ठीक है। उसके बाद माइनस टू को करना है, सब्ट्रैक्ट कर देना है। सब्ट्रैक्ट करने में ध्यान रखिएगा, ऐसे नहीं कि फाइव थ्री से फिफ्टीन, फिफ्टीन माइनस सिक्सटीन करने लग जाए, नहीं, किससे माइनस करना है, इसको माइनस करना है इससे। अब देखिए सिक्सटीन माइनस फिफ्टीन तो आया वन। इसी तरह से जब माइनस टू को हम इससे थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे आया माइनस सिक्स। अब इस वाली क्वेश्चन, इस वाले टर्म को इस वाले से माइनस करना है। अब देखिए ऐसे मत करना कि माइनस फोर और माइनस सिक्स, नहीं, माइनस सिक्स तो इसके साथ है, माइनस फोर लिखा, माइनस करना था, इसके साथ कौन सा साइन है, माइनस का, तो ये अलग से लिखना है माइनस सिक्स, तो माइनस माइनस प्लस हो गया, तो माइनस के फोर प्लस का सिक्स टू, आगे वैल्यूज। और हमने लिखना है from the system four, so therefore x is equal to one, y is equal to two और z is equal to three, ऐसे लिखना है। ये वाले आपने ध्यान रखना है यहाँ पर, ठीक है, बाकी तो सेम ऐसे करना है। तो थोड़ा सा एक बार भी आपको फिर से एक थोड़ा सा टिप्स बता देता हूँ करना क्या है। जब भी Gauss Jordan Method का आपको एग्जाम में आ जाएगा तो आपके दिमाग में घंटी बजनी चाहिए कि तीन मेथड होंगे, तीन स्टेजेस होंगी, first stage, second stage, third stage. First stage में हम क्या करेंगे, एक्स को एलिमिनेट करेंगे, लात मुक्के गुस्से देख के भगा देंगे क्योंकि उसकी मम्मा उससे नाराज है ना, उसने काम नहीं किया तो उससे भगाना है। दूसरे में वाई को एलिमिनेट करना है, ठीक है, वाई ने दूसरी वाली नहीं मानी मम्मा की बात, तो वाई को एलिमिनेट करना है दूसरी स्टेज में और लेनी दूसरी इक्वेशन है। तीसरी स्टेज में जेड को एलिमिनेट करना है। अब सबसे मेन पॉइंट मैंने आपको बताया था कि जब जो एलिमिनेट करना है ना वेरिएबल जिस इक्वेशन से, जैसे फर्स्ट स्टेज में फर्स्ट वाला लिया, जो वेरिएबल हमने एलिमिनेट करना है एक्स, अब फर्स्ट इक्वेशन में एक्स का कोएफिशिएंट वन होना चाहिए और साथ में पॉजिटिव होना चाहिए। सेकंड स्टेज में वाई को एलिमिनेट करना है तो वाई वाली टर्म जो भी रहेगी वो पॉजिटिव होनी चाहिए और साथ में उसका कोएफिशिएंट वन होना चाहिए। जब थर्ड स्टेज करेंगे तो जेड की जो भी हमारे पास सिस्टम, जहां तक हम जिस सिस्टम तक हम पहुंचेंगे, जेड का कोएफिशिएंट वन होना चाहिए और साथ में पॉजिटिव होना चाहिए। लग गया पता? अगर गाइस अभी भी कोई डाउट्स है, कोई भी डिफिकल्टीज आ रही है, कोई भी कंफ्यूजन है तो आप कमेंट कर सकते हैं, Telegram फॉलो कर सकते हैं, हमारी अपनी वेबसाइट है वहाँ पर आपको ये नोट्स मिल जाएंगे, ठीक है। एच पी यू के सारे क्वेश्चन पेपर आपको वहाँ पर अपलोडेड है, जाइए विजिट कीजिए एक बार हमारी वेबसाइट को, वहाँ से हमारे Telegram सोशल मीडिया अकाउंट को फॉलो कीजिए। और रही बात, आप मुझे Telegram पर मैसेज भी कर सकते हैं, पर जितना जल्दी हो सके मैं सिर्फ एक ही क्वेश्चन करवाऊंगा, बाकी क्वेश्चन आप खुद करेंगे, क्योंकि जिसको एक क्वेश्चन समझा गया उसको पूरा मेथड समझा गया, ठीक है। तो इस वीडियो को आप चाहे दो बारी देखना चाहे तीन बारी, पर पक्का कर लेना, ठीक है। और मैं क्या बोलना चाह रहा था कि हाँ, वेबसाइट को जरूर विजिट कीजिएगा, दोस्तों का जरूर शेयर कीजिएगा और ये नोट्स आपको मिल जाएंगे। अगर अभी आप देख रहे होंगे, अगर आपको अभी वहाँ पर अपलोड नहीं होंगे तो कुछ टाइम बाद वो अपलोड हो जाएंगे, ठीक है। ऐसे बात नहीं है, एग्जाम तक आपके अपलोड हो जाएंगे, मेरे भी एग्जाम लगेंगे, आप सभी के भी लगेंगे, तो आप थोड़ा सा मैनेज कर लीजिएगा। तो अगला हम जो मेथड करेंगे वो हमारा है इटरेटिव मेथड है, ठीक है, इटरेटिव मेथड है।
उसमें इटरेशन होगी, इटरेशंस जैसे हमने बाइसेक्शन मेथड में किया था ना, regular foci method, Newton Raphson method, secant method, तो दूसरा जो मेथड है हमारा वो है iterative solution of linear system में दो किए थे, डायरेक्ट मेथड और इटरेटिव मेथड। डायरेक्ट मेथड में दो मेथड थे, चार चार मेथड है वैसे, पर हमने दो किए हैं। गॉस एलिमिनेशन मेथड पहला था और दूसरा ये था। पर हाँ, Gauss Jordan Method पहले देखने से पहले आपने गॉस एलिमिनेशन मेथड को देख लीजिएगा, उसकी मैंने दो वीडियोस बनाई हैं, उन दोनों को देख लीजिएगा। गॉस एलिमिनेशन मेथड आपका पक्का, ठीक है। क्वेश्चन प्रैक्टिस करने पड़ेंगे, तीन चार क्वेश्चन और प्रैक्टिस कर लेना फिर पक्का। उसके साथ हमने Gauss Jordan Method किया, अब आगे चलेंगे हम इटरेटिव मेथड। इटरेटिव मेथड में पहला आपका आता है जैकोबी मेथड आता है, ठीक है, उस पर वीडियो आएगी अब नेक्स्ट, ठीक है। तो मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए thanks for watching, have a nice day. तो मिलते हैं कब, अगली वीडियो में। अगली वीडियो तो आपको मिल ही गई होगी, मेरे को तो बनानी पड़ेगी ना। तो मैं नहीं बोल रहा हूँ आपको कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें, मैं नहीं बोल रहा हूँ कि आप वीडियो को लाइक करें, और मैं ये भी नहीं बोल रहा हूँ कि आप वीडियो को शेयर करें, और ना ही मैं ये बोल रहा हूँ कि आप वीडियो के नीचे कमेंट करें, ठीक है। Bye bye.